हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं जय तिवारी अपनी चैनल एग्जाम तक में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों यदि आपने हमारी चैनल सब्सक्राइब नहीं की है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स और वीडियो प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए चलते हैं, आज का हमारा टॉपिक है रेलवे ग्रुप डी। दोस्तों यदि आपने रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम दिया है और इसके आंसर की देखने के बाद आप किसी भी प्रकार की फॉर्म भरा था और इसके आंसर की देखने के बाद यदि आप परेशान हो तो इस वीडियो तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिए। सबसे पहले मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट बताने वाला हूं जिसको सुनकर आपको जरूर खुशी मिलेगी। दोस्तों एक बात समझिए कि मैं आप तो सबसे पहले मैं आपको बताने वाला हूं कि आज मैं आपको रेलवे ग्रुप डी के जो अभी आंसर की आई है इससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट बताऊंगा उसको आप स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कम नंबर आने पर रेलवे ग्रुप डी में फिजिकल के लिए आपको बुलाया जा सकता है, तो किस प्रकार बुलाया जा सकता है। आंसर की आ गई है, आपने चेक भी कर लिए होंगे कि आपके कितने मार्क्स नेगेटिव मार्किंग को हटाकर बन रहे हैं। तो इस पर इस आंसर की के तहत आपका जो कट ऑफ है वो लगभग कितना जा सकता है। और तीसरा पॉइंट मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपकी आंसर की आपने चेक कर ली है और अपने नंबर देख लिए हैं कि आपके नंबर सौ में से कितने आ रहे हैं, यदि आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं जो मैं एक कट ऑफ बताऊंगा, आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपके उतने मार्क्स आ रहे हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो आपको बताना है कि आपके इतने मार्क्स बन रहे हैं कि नहीं। तो ये सारे पॉइंट हम क्रम से देखेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, उसको ध्यान से देखिए। दोस्तों अपने क्वेश्चन को चेक करने के दौरान आपको कुछ क्वेश्चन में ऐसा मिला होगा, देखिए यहाँ पर जैसे ये क्वेश्चन नंबर सत्ताईस लिखा हुआ है, इसके नीचे एक नोट लिखा हुआ है, for this question discrepancy is found in question and answer, so this question is ignored for all candidates. आप सभी कैंडिडेट को इस क्वेश्चन को इग्नोर करना है, इसका मार्क्स आपको सही होने के बाद भी नहीं मिलेगा क्योंकि इस क्वेश्चन में कुछ ना कुछ कमी है या ये क्वेश्चन गलत पाया गया है, रेलवे की तरफ से इस क्वेश्चन को हटा दिया गया है। मतलब यह है कि आपके जो मार्क्स हैं आपको सौ नंबर में से काउंट नहीं हो रहे हैं। ऐसे क्वेश्चन आपको एक नहीं मिलेगा। जैसे इस पेपर में जब मैंने आंसर की चेक की तो इसमें चार क्वेश्चन गलत थे, मतलब आर आर बी ने, रेलवे ने इन चारों क्वेश्चन को मार्क्स नहीं ऐड करेगा वो। तो इसमें से जो रिजल्ट जो हम लोगों ने चेक किए वो कितने में से किए, छियानवे में से कि कितने मार्क्स छियानवे में बन रहे हैं। दोस्तों इसमें छियानवे में से मार्क्स बने हैं आपके नेगेटिव मार्किंग को हटाकर लगभग लगभग साठ। और जो आंसर की मैंने चेक किए हैं वो एक ऐसे स्टूडेंट के किए हैं जिसने पहली बार में ही दावा किया था कि उसके नब्बे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आया है और नब्बे क्वेश्चन में उसके लगभग लगभग अस्सी नेगेटिव मार्किंग को हटाकर अस्सी से एक कम क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता। अस्सी मार्क्स आने ही आने हैं, चार पांच क्वेश्चन गलत होंगे। और वो काफी समय से, मतलब आप ये समझ लीजिए कि बहुत सारे एग्जाम भी निकाल चुका है और चार साल से वो लगभग लगभग भोपाल में मध्य भोपाल में कोचिंग कर रहा है। तो आप समझ सकते हो कि जो चार पांच साल से कोचिंग कर रहा है, बड़े बड़े एग्जाम की कोचिंग कर रहा है, ग्रुप डी में उसके उसने नब्बे क्वेश्चन अटेम्प्ट की है, बोल के आया था कि उसके अस्सी क्वेश्चन बिल्कुल सही होंगे, उसके क्वेश्चन कहाँ पे जाके गिर रहे हैं, साठ मार्क्स उसके आ रहे हैं नेगेटिव मार्किंग को हटाकर। तो आप इस बात से एक अंदाजा लगा सकते हो कि आपको ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं मिलेगा, ऐसा कोई भी स्टूडेंट नहीं मिल सकता जिसने जितना एज्यूम किया था कि उसके इतने मार्क्स बन रहे हो उतने ही आए होंगे। हर स्टूडेंट के मार्क्स घटे हैं। जिसने सेवेंटी सोचा था उसके पचास नंबर आ रहे हैं, जिसने अस्सी सोचा था उसके साठ नंबर आ रहे हैं, लगभग बीस पंद्रह दस नंबर का अंतर रहा है। कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं मिल सकता आपको। मेरे तो यूट्यूब चैनल पर और ग्रुप पर बहुत सारे स्टूडेंट ऐड हैं, हर किसी ने ये बोला है कि सर ये प्रॉब्लम आ रही है, किसी ने ये तक बोला है कि सर जैसे सत्ताईस का सेकंड ऑप्शन सही है तो बोलते सर मैं सेकंड लगाकर ही आया था ऑप्शन, लेकिन वो वहां पर जब आंसर की में देख रहा है तो उसमें क्लियर होके आ रहा है कि आपने थर्ड नंबर का जो ऑप्शन है वो चूज किया था, आपने सेकंड चूज ही नहीं किया। तो इस प्रकार की प्रॉब्लम हुई है। लेकिन ऐसा तो बड़ा मुश्किल लगता है मुझे, ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप लोगों को भी ऐसा लगता है तो आप बताइए, हो सकता है जो ये सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर में कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। अगर दो चार क्वेश्चन आपको भी लगता है कि ऐसे क्वेश्चन हुए हैं तो बिल्कुल हो सकती है ऐसी प्रॉब्लम। दोस्तों आंसर की आने के बाद मैं जो अपनी तरफ से एक्सपेक्ट करता हूं तो ये हंड्रेड परसेंट मुझे सही लगता है। इससे देखो बहुत ज्यादा कम भी नहीं जा सकती है, बहुत ज्यादा कम आपका जो रिजल्ट इसलिए नहीं जाएगा क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने, बहुत सारे कैंडिडेट ने अप्लाई किया था। हाँ ये बात अलग है कि इतने सारे कैंडिडेट ने अप्लाई किया था, उसमें से केवल साठ परसेंट स्टूडेंट ने परीक्षा दी थी, तो बहुत सारे कैंडिडेट कम भी हो जाते हैं, लेकिन फिर भी बहुत हैं स्टूडेंट, है ना। और वैकेंसी भी काफी है, बासठ हजार को समथिंग वैकेंसी है। वैकेंसी ज्यादा होने के कारण इसके अलावा अभी आपका एक राउंड और होगा वो फिजिकल का, तो उन्हें बहुत सारे स्टूडेंट लेने पड़ेंगे, कई गुना जितनी वैकेंसी है उससे कई गुना स्टूडेंट लेंगे अभी वो। तो इस हिसाब से आपका जो रिजल्ट रहेगा अभी मैं बताऊं, आपका हंड्रेड परसेंट आपका अगर इतने मार्क्स बन रहे हैं अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग, यदि आप जनरल कैटेगरी से हो, यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपकी पचपन मार्क्स या इससे ज्यादा बन रहे हैं, सही सही नेगेटिव मार्किंग को हटाकर जरूर देख लेना, तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और इसके बाद आपका फाइनल में भी हो सकता है। यदि आप ओ बी सी कैटेगरी से हो और आपके पचास मार्क्स बन रहे हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए तो बुलाया जाएगा। यदि आप एस सी कैटेगरी से हो और आपके पैंतालीस मार्क्स आ रहे हैं अभी, तो आपको हंड्रेड परसेंट फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। और आप यदि आप एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हो और आपके चालीस मार्क्स बन रहे हैं तो आपको फिजिकल के लिए हंड्रेड परसेंट बुलाया जाएगा। अब डिपेंड करेगा फिजिकल के बाद फाइनल सिलेक्शन हो सकता है कि नहीं, तो आपका सिलेक्शन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। वो डिपेंड किस पे करेगा, वो डिपेंड करेगा कि कितने कैंडिडेट फिजिकल से बाहर हो रहे हैं। वैसे एक तरीके से मैं बताऊं कि इसमें फिजिकल कोई टफ नहीं है, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, है ना। तो हाँ, ऐसे जो कैंडिडेट हैं वो अच्छे मार्क्स लेके आए हैं, लेकिन जिन्होंने कभी दौड़ा रनिंग नहीं की है, है ना, फिजिकल के लिए कभी किसी एग्जाम के लिए तैयार नहीं किए, तो वो हो सकते हैं, है ना, क्योंकि इसमें चार मिनट पंद्रह सेकंड आपको दिए गए हैं और एक किलोमीटर आपको रेस लगानी है। इसके अलावा आपको सिर्फ सौ मीटर दौड़ना है पैंतीस केजी का वजन लेकर लड़कों को और बीस केजी का वजन लेकर लड़कियों को। सौ मीटर रनिंग करनी है आपको और दो मिनट का समय दिया गया है। तो ये दोनों के दोनों नॉर्मल हैं, आप दोनों के दोनों फिजिकल इसका निकाल सकता है कोई भी। तो यदि आपके मार्क्स इतने हैं तो आपको बिल्कुल बुलाया जाएगा। उसके रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, वैकेंसी बहुत ज़्यादा है तो इसमें फिजिकल में अभी केवल बासठ हज़ार ही बासठ हज़ार कुछ कैंडिडेट ही नहीं सिलेक्ट करना है उन्हें, इससे कई गुना कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। सबसे बड़ा फैक्टर नॉर्मलाइजेशन का। नॉर्मलाइजेशन एक ऐसा फैक्टर है जिसमें जिसके नंबर कम भी होते हैं कभी कभी उसका सिलेक्शन हो जाता है, है ना। बहुत कम होने के बावजूद भी जो कम से कम आपके दस दस पंद्रह पंद्रह मार्क्स जब इंक्रीमेंट होंगे और किसी के दस दस पंद्रह नंबर क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, किसी के इंक्रीज हो जाएंगे, तो बिल्कुल बहुत कम नंबर आने वाले भी सिलेक्ट हो जाता है। तो इसमें बहुत सारे फैक्टर हैं, नॉर्मलाइजेशन होगा, वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, तो नॉर्मलाइजेशन होने के कारण, वैकेंसी अधिक होने के कारण आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। कम नंबर आने पर भी आपको फिजिकल के लिए तो बुलाया जाएगा। तो ये आपके मार्क्स यदि हैं तो आप बिल्कुल फिजिकल की तैयारी कीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट फिजिकल में होने के बाद आपको चांस बढ़ जाएगा जिसके आपका फाइनल लिस्ट में नाम आ सके। Thank you for watching video. यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बनी हुई बेल पर क्लिक जरूर कीजिए। Thank you.